दोस्तों अगर आपको हमारे चैनल से जुड़ना है तो नीचे रेड कलर का आपको सब्सक्राइब दिख राओगा इस पर आप लोगों को दबाना है उसके बाद बेल आएगी बेल पर भी दबाना है फिर तीन ओप्सन दिखेंगे आल वाले ओप्सन पर दबा लेना है बस अब हर जानकारी आपके पास हमारे चैनल की सची खबरों में आप सबका स्वागत है फटाफट सभी भाई बहन एक बार वीडियो को लाइक कर दें और जिन भाई बहनों ने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नहीं दबाया था तो बेल दबा लें क्योंकि तभी आप चैनल से जुड़ पाएंगे तो सब्सक्राइब सभी को कर लेना है खास कर उन लोगों को जो पहली बार जो है सब्सक्राइब करने जा रहे क्योंकि एक ही बार सब्सक्राइब करना होता है अब देखिए यहाँ पर सरकारी स्कूलों में आंगनबारी केंद्रों क इस थानांत्रित करने के लिए निर्देश दिया गया है यह खबर बहुत ही बड़ी है अब सरकारी स्कूलों में आंगनबारी केंद्रों को इस थानांत्रित किया जा रहा है इसके बारे में जानकारी आ रहे है जैपूर में छपी है नवजयोती की तरब से और आपको बता इस खुलों में सिफ्ट कर दीजिए या इस्थानांतरित कर दीजिए इसको लेकर समेकित बालविकास सेवाएं विभाग ने पूरी तैयारी कर ली है और आदेश जारी कर दिये गए हैं साथी साथ महिला इमा बालविकास जो राजमंतरी हैं ममता भुपेश जी उन्होंने भी जो है राजस्थान में कहा है कि विभाग के अंतरगत संचालित विभिन जो योजनाएं हैं उनके क्रियानवेन के लिए सभी अधिकारी कार योजना बना कर समय पर कारवाई करना सुनिश्चित करें उन्होंने यह भी कहा है कि विभागी विवसाइट के अपडेशन की आगन वारे सीगर करने के नर्देश दिए गए यानि जो केंदर राजस्थान में किराय पर चलना है आंगनबाडी भवन उनको राजकी जो आपके स्कूल है प्रात्रिं विभाड़े धा में उनको सरकारी लोगों में से बहुत से लोग पहचान गये होंगे क्योंकि प्र ciąह जो आप लोगों को जो देखने को मिलेगा वो नए सत्र में तो अब इन्ही चीजीज़ों को ध्यान में रखते हुए अन्य राजस्थान सरकारे भी इन्चीज近 को करेंगी वहां भी ट्रेनिंग दी जाएगी तो राजस्थान में जो आगनवारी केंद्र है उनको सरकारी प्राथविंग जो स्कूल है उनमें सिफ्ठ किया जा रहा है और साती साथ जो आपके किराय परभवन चल लहाएं थे उनको वहां के राज Dani की विद्याले में सिफ्ठ किया जा रहा है अब आगे आपको बता दे उन्होंने विभागी अधिकारियों द्वारा विभाग की संचालित विभिन यूजनाओं एवं कारिकरमों के निरिच्छण गत्विदियों में और अधिक तेजी लाने के निर्देश दिये हैं सीगरी राष्टी ये मोसन जो आपके पोसर मिसन अभियान के तहत आंगन बाड़ी जो कार करता है उनको पोसाग वितरण की पारना सुनिशित की जाए तो राजस्थान में जो पोसाग वितरण को लेकर के भी जानकारी आ रही है कि उसको भी जो है किया जाए मीडिया प्लान के अनमोधन के अनुसार विभागी गत्विदियों के प्रचार प्रसार पर जोड़ दिया जाए प्रदान मंत्री मात्रवन्दना योजना तता नमीन इंदरा गांधी मात्र पोसर योजना के कलेंडर वा मुद्रण की कारवाई में प्रगती लाने के साथ ही प्री स्कूल किट के प्रस्ताओ पोसर गाइडलाइन प्रपत्र और कार्ड के मुद्रण पर भी सीगर कारवाई के साथ विभागी पत्रावलियों का समय पर निस्तारण किया जाए ऐसा सरकारी आदेश राजस्थान में निकल चुका है दोस्तों अब इसके बारे में आपको बता दे मेरे पास जो है नर्बादा लिखा हुआ है कारकरता चैसल में राजस्थान ऐसे उन्होंने लिखके जी है नाम तो यहाँ पर उन्होंने लिखकर कि अपना नहीं भेजा लेकिन जानकारी बहुत ही काम की थी तो आगे आप लोगों को बता दे एक अगला सरकारी आदेश ये जारी हुआ है उत्तर प्रदेश में निरसाले से 13 जनवरी को ये लेटर निकला है और उत्तर प्रद कराने के संबंद में लेटर 13 जनवरी को अभी हाली में एक और निकला है पहले भी सरकार ने लेटर निकाले है तो देखते हैं नए वाले लेटर में क्या-क्या सरकार ने कहा है इसमें कहा गया है कि जिसके द्वारा जन्पदिस्तर पर संचालित आंगनबारी केंद्रों की जो सूचना है प्राथमिक विद्यालियों एवं किराय के भवनों को छोड़ करके ये उत्तर प्रदेस वाले इस सरकारी आदेस में बोला जा रहा है नरधारित प्रारू पर दिनांक 24-12-2020 तक चाही गई थी कौन से केंद्रों की जो केंद्र अपने खुद के आंगनबारी भवन में संचालित हैं उनकी सूचना चाही गई है क्योंकि ब्राथमिक विद्याले में केंद्र चलना है और जो किराय पर केंद्र चलना है उत्तर प्रदेस में इन केंद्रों को दोनों को छोड़ करके जो खुद के भवनों में आंगनबारी केंद्र चलना है उनके लिए जो है प्रारूप पर सूचना मांगी गईा है जल जीवन मिसन सो दिन का अभियान के अंतर, देखो इसमें आपके जो प्रात्वीВी मीडियाले हैं उनको उसलिए छोण दिया गया है क्योंकि जादा तर प्रात्वीं की द्याले में पहले से नल लगfen हैं तो इसके लिए जल व भवन भी लिये जाते हैं लेकिन ये नहीं जानते कि मानक आप इसके लिए देखते हो कि वहाँ पर नल जल है या नहीं है लेकिन आपको ये नहीं दिखाई देता कि आंगन बारी केंद्रों का पैसा यानी भवन का किराया वहाँ निदसाले से जब भुगतान नहीं होता है तो अच्छे केंद्र भी नहीं मिल पाते हैं और जितने में बोगतान किया जाता है उतने में अच्छे केंद्र वहाँ पर सारी सुविधाय भी नहीं मिल पाती हैं अब आगे बता दें कि निर्धारित प्रारूप पर दिनांक 24 जो है 12-2020 तक ये सुचनाय चाही गई थी लेकिन लगातार मौखिक एवं वाटसेप ग्रूप के माध्यम से निर्देशित किये जाने के उपरांत भी अधिकांस जनपदों द्वारा अपूर्ड और तुटिपू जबकि इस पश्ट रूप से विभागी वाटसेप ग्रूप पर जिलाकार के मधिकारी मुख्याले के साथ ही आदो हस्ताच्री द्वारा भी प्रात्रवी गिद्याले एवं किराय के भवनों को छोड़ करके अन्य सास की एवं विभागी भवनों में संचालित केंद्रों के संबंद में सूचना अन्य जो है वित्रण के साथ उपलवद कराने का नर्देश दिया गया है इनका कहना है सरकारी आदेश में कि हमने जो लिटर निकाला था पहले उसमें उन्होंने कहा था कि जो आपके प्रात्रवी गिद्याले वाले हैं और जो सरकारी जो किराय पर चल पहले पूर में मांगी गई है वो सायद एक बार फिर मांगी जाएँ अब आगे देखे इसमें लिखा गया है कि जो है यहां पर 12.1.2020 के द्वारा उक्त के सम्मंद में कुछ अन्य सूचना भी चाही गई है अब देखे नई सूचना क्या चाही गई है इसी से रिलेटेड पहला है सूचना प्राथमिक विद्यालियों एवं किराय के भवनों में संचालित आंगन बाड़ी केंद्रों को छोड़ कर दी जानी है। प्राथमिक विद्यालियों में चलने उनको छोड़ करके दी जानी है। और टिपड़ी के कालम में अंकित कर दें कि एक ही जगह इस्थान पर दो आंगन बाड़ी केंद्र संचालित है। उदाहर और सुरूम मैं आपको बता रहा हूँ जैसे माल लिजे कोई एक स्कूल है। वहाँ पर जो है या स्कूल माल लिजे नहीं क्योंकि प्रातियों की डाले के परिसर वाले जो केंद्र होंगे उनके लिए उनका कहना है कि प्रातियों की डाले को छोड़ गर के हमको सूचना चाहिए। तो जो खुद के भवन है उनकी मांगी जा रहे हैं माल लेजे दो आंगनबाडी भवन पास पास बना दिये गए तो ऐसे में दोनों का नहीं जाएगा एक ही लोगों का भरा जाएगा और क्योंकि पास है ठीक है तो एक ही नल काफी है अब पास है तो एक भर कर जाएगा और ट वही आपको longitude और latitude को लेकर के बोला जा रहा है अच्छांस और देशांतर को टिंद्र की location के लिए अगला है पूर उप्रेसित प्रारूप में ही जो है विद्धुत connection की जो उपलब्धता है अनुपलब्धता है इनके संबंद में जानकारी भी दी जानी है जिससे कारेदाई संस्था प्राथमिक्ता के आधार पर उक्त कार को संपन करवा सके तो यहां पर विद्धुत connection के बारे में भी पूछा जा रहा है अगर नहीं है तो करवाया जाएगा आगे देखिए प्राथम विद्ध्याले एवं किराय के भावनों में संचालित केंद्रों के साथ ही अन्य समस्त प्रकार के भावनों में संचालित केंद्रों के हो जो उनको सूचना को भी राज पेजल सुचता मीसन उत्तरप्रदेश के पोर्टल पर अपलोड किया जाना ह इसे लिए जो है लेखा गया कि निरधारित प्रारूप पर ही समस्त केंद्रों की सूचना और या उसको तयार कर रखी जानी है नरदेश प्राप्त होने पर ही मुख्याला है प्रेसित करना सुनिचित करें और ये सब चीजे करके बोल दी गई है और कहा गया है कि उत्तरप्रदेश प्रोजेक्ट कॉर्परेशन को सासंद वारा कारेदाई संस्था नामित किया गया है और उक्तकार में इनके विभागी अधिकारियों को पूर्र सहयोग प्रदान करने जो भी सुनिचित किया गया है तो दोस्तों ये अरविंद कुमार चोरसिया जी है अपर निदेश्थक हैं उन्होंने ये लेटर निकाला था उत्तरप्रदेश में तो आप लोगों ने उनके द्वारा भेजा ये लेटर भी जाना और इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूँ ये लेटर भीजा किसने है ये वाला लेटर जो हमारे पास आया हुआ है इसको हम थोड़ा नीचे स्लाइट करते हैं ताकि दिख जाए मुझे ये लेटर यहाँ पर अभी कुछ दिखाई नहीं दे रहा एक भाई है उन्ह प्रचता को लेकर के ऐसे सब चीजे लिख दी गई है इसके अलबा एक और ये फॉर्मेट है वही लंबा वाला इसमें पहले आप लोगों को याद होगा 19 सायद या 20 कॉलम थे अब इसमें जो है 23 कॉलम कर दिये गए हैं साफ नहीं देख रहा है वरना मैं आपको इसमें जो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक करिए और अपने चैनल को भी सब्सक्राइब करके विल दबा करके जाईएगा क्योंकि तभी आपके पास सची जानकारिया मेरे दोरा दी जाती हैं वो पहुच पाएंगे